क्या आप एक फेक रिलेशनशिप में फंस गए हैं या फिर आपको लगता है कि आपका रिलेशनशिप फेक है? क्या? <laughs> Hi guys, my name is Jeet Rathore और आप सभी का एक और बार स्वागत है हमारी एक और नई वीडियो में। आज हम बात करते हैं ऐसे क्या साइंस हैं जिससे आपको पता चले कि आप जिस प्यार को प्यार समझ रहे हैं वो प्यार नहीं है, वो धोखा है। <laughs> होप सो कि आपका प्यार धोखा ना हो, आ, इस चीज़ के लिए फिंगर क्रॉस। बट इन साइंस को इग्नोर मत करिएगा, ये साइंस देखना बहुत ज़रूरी है जिससे आप पता लगा पाएँ कि जो हो रहा है वो सही हो रहा है, गलत हो रहा है, क्यों हो रहा है, क्या हो रहा है। समझते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले मुझे लगता है या तो आ, फेक लव होता ही नहीं है, मतलब या तो प्यार होता है या तो फिर नहीं होता है, ऐसा बीच का कुछ नहीं होता है। तो अगर फेक मतलब लव नहीं है तो मैं ये बोलूँगा आप फेक लव के अब फेक लव के अलावा मुझे कोई और कैची वर्ड दिखा नहीं, बट अगर प्यार नहीं होगा, फेक नहीं हो सकता, या तो प्यार होता है या तो नहीं होता है, तो हम इसे मान लेते हैं, पर फिर भी हम बोलते हैं फेक लव, तो लेट इट बी. सो ऐसा क्या साइन है? सबसे पहला जो साइन है वो ये है कि uh, आपका पार्टनर बहुत ज़्यादा इनकन्सिस्टेंट है अपने बिहेवियर को लेके। कभी वो बहुत खुश हो जाता है, कई बार वो आपको बहुत प्यार दिखाता है, कई बार वो गुस्सा हो जाता है, तो कई बार वो आप ऐसा मतलब उसका बड़ा स्ट्रेंज सा बिहेवियर है, आपको समझ में नहीं आता है कि पिछली बार मिला तो ठीक था, इस बार क्या हो गया, अच्छा इस बार ये है तो पिछली बार क्या था। तो बड़ा इनकन्सिस्टेंट सा बिहेवियर है, गायब हो जाता है, फिर आ जाता है, आ, आज बहुत प्यार दिखा रहा है और ऐसा दिखा रहा है कि वो तो आपके बिना जी ही नहीं पाएगा, और फिर चार दिन तक गायब, फिर पाँचवें दिन आ रहा है, फिर वो दिखा रहा है कि ओहो हो you are my love, love of my life, but फिर गायब हो जा रहा है। तो अगर ऐसा हो रहा है दोस्त, तो then you are in a fake love, you you are maybe you are with the wrong person. Second, lack of emotional intimacy. आपका जो पार्टनर है वो इमोशनली आपके साथ अटैच नहीं हो पाता, इमोशंस को शेयर करने से थोड़ा डरता है, और आप भी जब उसके साथ इमोशन शेयर करते हो तो वो थोड़ा सा लेट इट भी करता है कि यार चलो ठीक है, बस ठीक है, जल्दी जल्दी बोलो, आगे बढ़ते हैं, कुछ फ़नी बात करते हैं, कहीं कुछ घूमने चले जाते हैं, बाहर चलते हैं, कॉफ़ी पीते हैं। वो एक्चुअल में अवॉइड करने की कोशिश करता है उन सिचुएशंस को जिसमें आप अपने इमोशंस को शेयर करने की कोशिश करते हो, या आप चाहते हो उससे कि वो अपने इमोशंस आपके साथ शेयर करें, जो भी वो फील कर रहा है या जो भी उसकी लाइफ में चल रहा है, but he don't want it.
<laughs> तो थोड़ा सा बच के रहना पड़ेगा ऐसे लोगों से। थर्ड जो मुझे लगता है कि ये तो मतलब किसी में भी है तो वो कोई भी तरह का रिलेशनशिप नहीं निभा सकता और ये तो एक रॉन्ग चॉइस ही है, वो ये है कि सेल्फिशनेस, बहुत सेल्फिश बिहेवियर है या लैक ऑफ एम्पथी है उस इंसान के अंदर। लास्ट वीडियो में भी हमने बात की थी कि एम्पथी लोगों में बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, एम्पथी के पीछे लोग बात नहीं करते हैं। एम्पथी है क्या, मैं फिर से इसी वीडियो में बता देता हूँ कि जब आप किसी के शूज़ में अपने पाँव रख के देखो और पता करो कि भाई कैसा लग रहा है अंदर आके, मतलब क्या कौन फील करता है उसकी जगह पे जाके देखो कि वो ऐसा फील क्यों कर रहा है और आपके अंदर वो फीलिंग आए। जैसे कि आप उसे बोल रहे हो कि यार ऐसा है वैसा है, पर वो बोल रहा है ये ड्रामा मत किया कर मेरे सामने, तो एक्चुअल में उससे एम्पथी नहीं है, वो आपकी तरफ जाके नहीं सोच रहा है कि जो भी वो कर रहा है वो कितना हर्टफुल है, तो इस वजह से वो इंसान आपसे दूर भाग रहा है। या फिर उसका सेल्फिश नेचर है, मतलब पहले वो अपने बारे में सोच रहा है, आ, फिर आपके बारे में सोचता है। एक्चुअल में लव ऐसे वर्क नहीं करता। जब भी हम प्यार में होते हैं ना किसी के साथ, तब हम एक्चुअल में उस इंसान को पहली प्लेस पे रखते हैं। हम सोचते हैं कि यार चलो हम एक रोटी कम खा लेंगे, पर उसके लिए शाही भोजन तो होना चाहिए, शाही भोजन नहीं तो उसके लिए दो रोटी तो होनी चाहिए। तो मतलब ये तो मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, पर ऐसे बता रहा हूँ कि ऐसा होना चाहिए, जो कि यूजुअली रिलेशनशिप में नहीं होता, जिसकी वजह से वो डाउन जाते हैं। फोर्थ जो मुझे लगता है fake love का सबसे बड़ा साइन है वो है मैनिपुलेटिंग बिहेवियर। वो आपको टाइम भी नहीं देता, वो आपके अटेंशन भी नहीं देता, वो आपसे इमोशनल इमोशनली अटैच भी नहीं होता, बट आपको ऐसे मैनिपुलेट करता है कि नहीं वो तो प्यार करता है आपसे, बस उसका वो नेचर नहीं है, वो वैसा है नहीं, वो ऐसा चाहता नहीं है। देखो किसी का नेचर हो या ना हो, but we as a human, हमारा ह्यूमन बिहेवियर ऐसा है कि जब हम प्यार में आते हैं किसी के साथ तो हम वो चीज़ें करते हैं जो हमारे बिहेवियर में एग्जिस्ट नहीं करती। ये याद रखिएगा। कितनी बार आप अपने आप को भी देखेंगे, जब आप प्यार में होते हैं तो आप वो चीज़ें नहीं कर रहे होते जो एक्चुअल में आप नॉर्मली करते हैं। तो ये सबसे बड़ी बात है, ये समझने वाली बात है कि आ, आपको ये समझना पड़ेगा कि अगर वो इंसान बार-बार आपको मैनिपुलेट कर रहा है कि नहीं नहीं जो भी हो रहा है सही हो रहा है, सही बात है, ठीक है, चल जाएगा, तो फिर कहीं ना कहीं दिक्कत है, ठीक है। तो ये मैनिपुलेटिंग बिहेवियर, प्यार में मैनिपुलेशन नहीं चलता है। प्यार में चीज़ें होती हैं या तो नहीं होती हैं। अगर वो आपको बार-बार मैनिपुलेट कर रहा है कि यार नहीं ऐसा ही है, यही है, ऐसे ही होता है, या तुम ही गलत सोच रहे हो, तुम जो फील कर रहे हो वही गलत है। कई बार लोग ऐसा भी करते हैं कि वो आगे वाले की फीलिंग को ही डिनाई कर देते हैं कि ऐसा है ही नहीं, तुम ही फील गलत कर रहे हो। <laughs> तो अगर ऐसा हो रहा है तो शायद आप एक रॉन्ग रिलेशनशिप या fake love के अंदर हैं, तो ये लव नहीं है दोस्त, ठीक है। प्यार ऐसा नहीं होता, प्यार में लोग मैनिपुलेट नहीं करते, लोग प्यार में चेंज होने की कोशिश करते हैं एक दूसरे के लिए, लोग प्यार में अपनी गलतियां मानते हैं दूसरे की खुशी के लिए, आ, ये सारी चीज़ें करते हैं, पर ये नहीं हो रहा तो there is a problem. Fifth, मुझे ऐसा लगता है ये सबसे बड़ा साइन है जो पहले बार में ही समझ जाना चाहिए और फिर पीछे हट जाना चाहिए। लोग सोचते हैं प्यार जो है ना वो बस एक emotion है, मतलब अगर मैंने आपको बोल दिया I love you, मैं आपके लिए जिंद-, आपके साथ ज़िंदगी भर रहना चाहता हूँ एंड ऑल, बट एक्चुअल में ऐसा नहीं है। प्यार उससे बहुत ज़्यादा है। What is love पे भी वीडियो बनाई है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके देखिएगा ज़रूर, आपको समझ में आएगा कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ। तो आ, अगर आपके रिलेशनशिप में लैक ऑफ कमिटमेंट है, मतलब वो इंसान एक तो कन्विंसिंगली वो इंसान कमिट नहीं कर पा रहा है, मतलब आपको बोल तो देता है नहीं नहीं यार मैं कोशिश करूँगा, देखेंगे, होगा, समझ लेंगे, कर लेंगे, पर इफ़ेक्टिवली आपको एक ठोस सबूत नहीं दे रहा है कि यार नहीं मैं मैं करूँगा, ठीक है। वो बहुत ज़रूरी है कि अगर एक कमिटमेंट नहीं देने की स्टेज पे भी है वो, कई बार आप अब देखो अगर आप सच्चा प्यार ढूंढ रहे हो और आप 18 साल की उम्र में ढूंढ रहे हो तो वहाँ भी दिक्कत है, या फिर आप जानते हो कि आपका जो भी पार्टनर है वो कमिटमेंट देने की स्टेज पे ही नहीं है, वो इस बात की कमिटमेंट दे भी देगा तो he can't stay over here, वो यहाँ रुक ही नहीं सकता है, उसको वो उसकी चलती ही नहीं है घर में, या उसमें इतना उसका बिहेवियर ही नहीं है कि वो सबके अगेंस्ट जा पाए, तो फिर दिक्कत है, ठीक है। वहाँ लैक ऑफ कमिटमेंट है, वो नहीं आपको बता पा रहा है कि यार ये बात है, ऐसा होना चाहिए या ये होना चाहिए, तो दिक्कत है। फ्यूचर प्लानिंग नहीं कर पा रहा है, ठीक है। जब भी आप फ्यूचर प्लानिंग की बात करते हो, कल क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्यों करना है, जब ये सारी बातें सामने आती हैं तो वो पिछली वाली गली से भागने लगता है, वो आंखें चुराता है, वो सोचता है कि यार ये टॉपिक को कैसे डॉज किया जाए, क्योंकि वो जानता है कि वो यहाँ पे कुछ समय के लिए है जब तक है, फिर उसके बाद वो निकल लेगा। तो वो कमिटमेंट देना नहीं चाहता और फ्यूचर प्लानिंग का उसका कोई मन नहीं है, तो वो यहाँ पे सिर्फ फ़न, एंटरटेनमेंट और एंजॉयमेंट के लिए है। तो अगर आपको ऐसा लग रहा है कि यार बस मज़े ही हो रहे हैं <laughs> और कुछ हो नहीं रहा है, मतलब उसके अलावा ना रिलेशनशिप में कमिटमेंट है, मैनिपुलेटिव बिहेवियर है, लैक ऑफ कहीं ना कहीं कंसिस्टेंसी है, लैक ऑफ इमोशनल इंटीमेसी है, तो ये सारी चीज़ें हैं, तो शायद यार you are in a fake love. थोड़ा देख लो, ये रेड फ्लैग्स को जानो, समझो और फिर अपने लाइफ का डिसीजन लो। और तो हमारे चैनल में बहुत सारे ऐसे वीडियोस हैं जिसमें आप अपने रिलेशनशिप को हेल्दी कैसे कर सकते हैं, आप मूव ऑन कैसे कर सकते हैं, आप अपनी मेंटल हेल्थ, फिजिकल हेल्थ को हेल्दी कैसे रख सकते हैं, इन सब चीज़ों पे हमने काफ़ी वीडियो बनाई है। तो एक बार चैनल चेकआउट ज़रूर कीजिएगा।
बाकी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जो व्हाट इज़ लव वाली वीडियो है वो बहुत इफेक्टिव वीडियो है, बहुत इन डेप्थ वीडियो, उसको भी ज़रूर देखिएगा। और बस लाइक कर दीजिए और आज के लिए विदा लेते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, लव यू ऑल।